कॉंग्रिस के दबाव की हम बात कर रहे थे और कॉंग्रिस के दबाव के बावजूद पपू यादो ने अपना नाम जो है वो वापस नहीं लिया और पूर्णिया से निर्दलिये चुनाव लड़ने पर वो अब भी अड़े हुएं पपू यादो ने कहा कि उन्हें कैची चाप मिल चुका है ये जंजन का चाप है उन्होंने कहा कि दिली से लेकर पटना तक सबने उनके साथ धोखाईं किया है लेकिन जनता पर उन्हें पूर्ण विश्वास है और जनता उन्हें पूरा समर्थन दे कर जिताएगी पपू यादो ने ये भी कहा कि उनकी पतनी रंजीत रंजन कॉंग्रिस की राश्चिय प्रवक्ता है और राच सभा सांसद भी है उन्हें अपने पार्टी और गडवंधन का धर्म निभाना चाहिए उनके प्रचार में उन्हें नहीं आना चाहिए वहीं पुणिया के आरचेडी प्रत्याशी बीवा भारती ने कहा कि उनके चुना प्रचार में पपू यादो की पतनी रंजीत रंजन समेट कॉंग्रिस और महागडबंधन के कई बड़ी नेता जरूर मौजूद होंगे उन्हें पपू यादो पर तंज करते हुई ये तमाम बाते कहीं उन्होंने का कि एक तरफ तो पपू यादो मेरे खिलाफ ही खड़े हैं लेकिन दूसरी तरफ उनके पतनी मेरे लिए ही चुना प्रचार करती हुई मंच पर आपको नज़र आएंगी बीजेपी की बीटीम बनकर बीजेपी के एजेंट के तौर पर पपू यादो काम कर रहे हैं बीमा भारती के तरफ से इक बड़ा आरोब जो है पपू यादो के उपर लगाया जाता है हृँ हमारे चुमा प्रचार में नहीं आना चाहिए एक अपालण आवश्यक है और हम दोनों राजजनीती और समाजी का था कि दोनों संसकार है परम्देमों एक दूस्टे के संस्कार और संस्कृति से जीते हैं, वो अपने दायतों का करतव्यों का अंधिल्भान पुरे देश में करेंगे, वो कॉंग्रेस की लीजर है, कॉंग्रेस उनको टाय करेंगे कि कॉंग्रेस को क्या करेंगे। विला है, इसमें तो जानबूज के साजिस के ताहर तमको लगता है कि या बीजेपी का एजेंड बन करके काम कर रहा है, इस सभी जानते हैं। इस मौके पर जदिव प्रत्याशी सांसत संतोष कुश्वाहा ने देखिया निर्दलिय प्रत्याशी पपू यादों पर जम कर कटाक्ष किया, कहा कि पूनिया और देश का हर व्यक्ति ये जानता है कि अजीत सरकार की हत्या किस ने गी थी, वहीं इस मौके पर लेसी सिंग और संजे सरावगी ने भी पपू यादों को घेरा है